दोस्तों नमस्कार, मैं हूं vinita yadav। जैसे जैसे चुनाव के चरण आगे बढ़ने लगे हैं, चर्चा अब सामने ये होने लगी है कि आखिरकार किस चरण में किसका कितना पलड़ा भारी चल रहा है। यहाँ पर हर चरण के मुताबिक हर एक सीट का आंकलन अब लोगों ने लगाना शुरू कर दिया है। लेकिन सच्चाई ये निकल कर आ रही है क्योंकि तीसरे चरण के बाद से अब चुनाव में गर्मी दिखाई दे रही है। चुनाव के अंदर एक ग्रिप आ गई है। अब तमाम नेता एक्टिव हो गए हैं और कुछ ना कुछ इस तरह के भाषण और उनकी स्टेटमेंट सामने आने लगी हैं। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, तो उन्होंने हाल ही में एक ऐसी स्टेटमेंट दे दी जिसका कोई मतलब नहीं था। बिना सर पैर की स्टेटमेंट पर वो भयंकर तरीके से घिर गए। और घेरा किसने? rahul gandhi ने। rahul gandhi ने तुरंत देरी नहीं की और एक ऐसा वीडियो रिकॉर्ड कर दिया जो कि छटपट तरीके से रातों रात गांव देहात में जाकर वायरल होने लगा। आइए पहले मैं दिखाती हूं आपको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वो वीडियो, फिर rahul gandhi का वो वीडियो, और फिर मैं आपको बताऊंगी कि इस वक्त देश में किस तरह के पूरे आंकलन सामने निकल कर आ रहे हैं, कैसे ये गणित इस वक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सत्ता में वापसी को लेकर चिंता बढ़ा रहा है।
जरा ये शाहजादे घोषित करें कि इस चुनाव में ये अंबानी अडानी से कितना माल उठाया है, काले धन के कितने बोरे भर करके रुपये मारे हैं, क्या टेम्पो भर करके नोटे congress के लिए पहुंची है क्या? क्या सौदा हुआ है? आपने रातों रात अब अंबानी अडानी इनको गाली देना बंद कर दिया। जरूर दाल में कुछ का।
नमस्कार मोदी जी, थोड़ा सा घबराए गए क्या? नॉर्मली आप बंद कमरों में अदानी जी अंबानी जी की बात करते हो, पहली बार आपने पब्लिक में अदानी अदानी अंबानी बोला। और आपको ये भी मालूम कि ये टेम्पो में पैसा देते हैं, क्या ये आपका पर्सनल एक्सपीरियंस है क्या? अ, एक काम कीजिए, सीबीआईडी को इनके पास भेजिए ना, पूरी जानकारी करिए, इंक्वायरी कराइए, जल्दी से जल्दी कराइए, घबराइए मत मोदी जी। और मैं देश को फिर से दोहरा के कह रहा हूं, जितना पैसा नरेंद्र मोदी जी ने इनको दिया है ना, उतना ही पैसा हम हिंदुस्तान के गरीब लोगों को देने जा रहे हैं। महालक्ष्मी योजना, पहली नौकरी पक्की योजना, इन योजनाओं के माध्यम से करोड़ों लाखपति बनाएंगे हम। इन्होंने 22 अरबपति बनाए हैं, हम करोड़ों लाखपति बनाएंगे।
आइए मैं आपको बताती हूं कि किस तरह से ये पूरा देश का आंकलन कैसे कहां-कहां पर bjp के लिए कितना मजबूत है और कहां पर उनका खाता भी नहीं खुल रहा है, क्यों चिंता में आ गई है bjp. तीसरे चरण से अब वो वापस उसी तरीके से काम कर रही है जिस तरीके से उसे करने की जरूरत थी पहले चरण से, लेकिन काफी नुकसान वो झेल चुकी है और आगे कौन-कौन से चरण में कितना नुकसान उन्हें हो सकता है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर पहले bjp को कहाँ-कहाँ फायदा है उसकी बात करके चलते हैं। जो ग्राउंड से रिपोर्ट आ रही है, जो कई विशेषज्ञों से मेरी बात हुई है, सलाहकारों से बात हुई है, अधिकारियों से बात हुई है और कुछ bjp के ही अंदर नेताओं से मेरी जिनसे बात हुई है, उसके बाद चौंकाने वाली चीजें जो सामने निकल कर आ रही हैं उन्हें सुनिए। पहले मैं आपको बताऊंगी bjp को फायदा कहां हो रहा है, फिर बताऊंगी bjp को नुकसान कहां हो रहा है। bjp के लिए गुजरात एक बार फिर से एक मजबूत स्टेट है। यहां पर bjp अच्छे खासे नंबर ले आएगी। 26 सीटों में से एक दो सीटों का ही यहां पर नुकसान दिखाई दे रहा है, अभी ज्यादा नुकसान नहीं है। वहीं पर अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की, 80 सीटों में से उत्तर प्रदेश में 60 का आंकड़ा bjp पार कर लेगी, ये अभी जमीनी जानकारी मिल रही है। इसी के बाद अगर हम बात करते हैं बाकी उन राज्यों की जहां पर bjp मजबूत है, यानी कि मध्य प्रदेश की अगर हम बात करते हैं जहां पर 29 सीटें हैं, यहां पर भी congress के लिए 4-5 सीटें निकल जाएंगी, बाकी bjp के खाते में आ रही हैं। वहीं दूसरी तरफ राजस्थान की 25 सीटों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर 5 सीटें जो हैं congress को जा सकती हैं और बाकी 20 सीटें फिर से bjp को यहाँ पर आ सकती हैं। यानी कि कुल मिलाकर के अगर आप बात करते हैं तो यहाँ पर और गुजरात में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, उत्तर प्रदेश में ये पूरा आंकड़ा मिलाने के बाद में हो जाता है। तो ये अगर हम बात करते हैं इन राज्यों की, तो इन राज्यों में खास तौर से गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश, चार राज्यों में 126 के आंकड़े पर bjp पहुंच जाती है। इसके बाद में अगर हम बात कर रहे हैं और बाकी राज्यों की, जहां जहां पर bjp को बड़ा नुकसान है, मैं आपको एक बार फिर याद दिला दूं, मैं उन राज्यों की बात अभी नहीं कर रही हूं जहां पर दोनों ही टक्कर में हैं। मैं या तो उन राज्यों की बात कर रही हूं जहां सीधे पूरा बड़ा फायदा दिख रहा है या फिर जहां पर सीधे सीधे बड़ा नुकसान दिखाई दे रहा है। महाराष्ट्र में बहुत बड़ा नुकसान इस वक्त bjp को दिखाई दे रहा है। 48 सीटों में bjp के लिए महाराष्ट्र में बैड न्यूज निकल के आने वाली है। यहाँ पर शिवसेना को यानी कि उद्धव ठाकरे के लिए गुड न्यूज होगी, bjp के लिए काफी मुश्किलें यहाँ पर सामने आने वाली हैं। जमीनी जो पूरी जानकारी निकल के सामने आ रही है, इसमें महाराष्ट्र में bjp को बड़ा धक्का लगेगा। वहीं पर दूसरा राज्य है बिहार है। बिहार में भी अगर आप बात करते हैं, यहाँ पर 40 सीटों में से bjp को बहुत कम सीटें मिलने वाली हैं। यहाँ भी बिहार में bjp की हालत बहुत खराब है। जिस तरह से नीतीश के साथ bjp ने अफरा तफरी में सरकार तो बना ली, लेकिन उसका संदेश जो है वो bjp पर बैकफायर करेगा। यही सेम महाराष्ट्र में हुआ है। आप ये समझिए, अब जनता का मूड जो है वो क्लियर होने लगा है। आप भले ही सामदान दंड भेद करके जुगाड़ तुगाड़ से सरकार बना ले चुनाव के नतीजों के बाद, लेकिन फिर जनता इंतजार कर रही है आपके इस जुगाड़ को देखने के बाद कि कैसे उसे आप पर पलटवार करना है। तो चुपचाप खामोश बैठी पांच साल तक की ये जनता फिर अपने असर दिखाती है, चाहे पार्टी कोई भी हो। यहाँ पर बिहार से भी बैड न्यूज है। फिर तीसरी स्टेट आ जाइए आप, तीसरी स्टेट में भी जहां पर पिछली बार 19 सीटें निकाली थी वेस्ट बंगाल से bjp ने, वहां पर इस बार वेस्ट बंगाल से 42 सीटों में से सिर्फ 5 सीटें निकाल पा रही है bjp. यहां पर भी bjp के लिए नुकसान दिखाई दे रहा है। तो आप इस तरह से इन तमाम खास उन नॉर्थ के राज्यों को लेकर के चल रहे हैं, कुछ वेस्ट बंगाल से लेकर चल रहे हैं, जहां पर bjp का नुकसान और फायदा सीधे सीधे करने दिखाई दे रहा है। नॉर्थ ईस्ट की अगर आप बात कर लें तो नॉर्थ ईस्ट का एक कुल मिलाकर के पूरा फ्लेवर तमाम राज्यों का आ, निकल के जो सामने आएगा वो bjp के फेवर में नहीं आ रहा है। दक्षिण भारत की आप बात कर लीजिए तो केरल में 20 सीटों में से एक में भी उनका खाता नहीं खुल सकता है। वहीं पर आप बात कर लीजिए दक्षिण में कर्नाटक की, कर्नाटक की सीटों की अगर आप बात करें 28 में से यहाँ पर भी bjp को कम ही सीटें मिलेंगी, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं आएगा। लेकिन हाँ ये है कि बहुत उम्मीद कर्नाटक से भी इस वक्त bjp नहीं कर सकती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अलग-अलग तरीके से वेशभूषा बदल के भी दक्षिण भारत में ये संदेश देने की कोशिश की कि वो उनके अपने हैं, लेकिन वो उन्हें कितना अपना समझेगी ये अभी बहुत दूर की कौड़ी है, इसमें वक्त लगेगा। यहाँ पर हाँ उत्तराखंड की मैं एक और आप बात बता दूं आपको, जिन चार राज्यों का हमने जिक्र किया था, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश, इसके अलावा दो और राज्य हैं जहां से bjp को अच्छी चीजें मिल सकती हैं। एक है दिल्ली, सात सीटों में से यहां पर bjp नुकसान में अगर रहती भी है तो भी पांच का गणित पार कर लेगी किसी भी तरह से। उत्तराखंड में पांचों सीटें bjp के पास जाएंगी यहां पर, तो कुल मिलाकर के वहां पर एक एक सौ छत्तीस का आंकड़ा जो है वो बहुत क्लियर मार्जिन में दिखाई दे रहा है bjp का भी, 136 का आंकड़ा, लेकिन ये काफी नहीं है और ये सिर्फ छह राज्यों की बात है, अभी बहुत राज्य हैं जिसमें वो आंकड़ा बनेगा। कुल मिलाकर के bjp 260 से 270 का आंकड़ा पार कर लेगी, सरकार बनाने के करीब पहुंच जाएगी। लेकिन बहुत बड़ी बात, लेकिन यहां पर bjp के लिए ये कुछ इस तरह से होगा जैसे कि वो समंदर में डुबकी लगा के आई और उसके बाद भी सूखी रह गई, क्योंकि यहाँ पर इस साल, इस बार bjp का आंकड़ा गिरने वाला है। ये गिरता हुआ आंकड़ा उन्हें पहले से ही इतनी टेंशन दे चुका है कि तीसरे चरण से गृह मंत्री amit shah फुल एक्टिव हैं, एक एक जगह पर पूरा ध्यान दे रहे हैं और वहीं पर उन्होंने इस तरह की प्लानिंग बनाई है कि तमाम वो अधिकारी जो अभी तक उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ के अधिकारी कहे जाते थे, अब वो इस वक्त दिल्ली के फेवर में, दिल्ली की रणनीति पर काम कर रहे हैं। पिछले चुनाव में कुछ इस तरह की तस्वीरें देखने को मिली थी उत्तर प्रदेश में, जहां पर लोगों को वोट करने जब वो जा रहे हैं तो उन्हें दिक्कतें आ रही हैं, उन्हें वोट करने नहीं दिया जा रहा उस तरीके से, उनको परेशानी आ रही है। कई लोग लौट रहे हैं, कई लोगों को दिक्कतें आई हैं कि उनका वोट नहीं मिल रहा है, कईयों का वोट पहले पड़ चुका है। ये बातें Newsnasha पर भी वोटर्स ने डायरेक्ट बताई हैं। आइए हम आपको उनकी बाइट सुनाते हैं।
किस तरह की समस्या आ रही है आप बताइए?
ब, बड़े मेहनत से वोट डालना पड़ा अभी हमें। जिस तरीके से हमने पर्ची लेके गए अपनी, उस तरीके से वो देखते रहे देखते रहे, अरे कि पड़ गया, हमने कि नहीं पड़ा हमारा, हमने अपना चैलेंज वोट दिया, उसके बाद अपनी पर्ची निकाली, तब उसने वोट हमारा डलवाया।
किस तरीके की दिक्कत थी, किस तरह को रोका जा रहा था आपको?
दिक्कत ये आ रही है कि नहीं आपका वोट डल चुका है, डल चुका है। मैंने कि ऐसा नहीं है, आप दिखाइए हमें कहाँ डल चुका है।
तो कहीं ना कहीं ऐसी समस्याओं के चलते जो वोट परसेंटेज है उनमें खासा कमी देखने को मिल रही है। जी। हाँ, हो गया सब।
अतुल, ये शिकायत जो है ऑनलाइन करते हैं क्या चुनाव आयोग में? कुछ इस तरह से इनको तसल्ली है कि चुनाव आयोग इनकी बात सुनता भी है कि बिल्कुल खारिज ही हो जाएगी इनकी बात?
देखिए, हर वोटर इतना हर वोटर इतना जागरूक नहीं होता, उसके वोट नहीं पड़ते तो वो मायूस होकर घर चला जाता है। ऐसी सुबह से कई लोगों की शिकायत है, ये अकेले ही नहीं है, ऐसी कई लोगों की शिकायत है जिनकी टेक्निकल समस्या दिखाकर वोट नहीं पड़ पाया, चाहे वो पर्ची की समस्या हो, चाहे उनका वोट पड़ चुका हो। बहुत सारी समस्याएं ऐसी आ रही हैं जिनकी वजह से लोगों का वोट नहीं पड़ पा रहा है। जी।
तो आपने देखा कि किस तरह से वोटर कुछ जिनको वोट डालने नहीं दिया गया, किसी को बहुत मुश्किलों से वोट डालना पड़ा, इस तरह की तस्वीरें सामने आने लगी हैं। ऐसी तस्वीरों के साथ में वोट की पूरे प्रतिशत पर बहुत फर्क पड़ेगा। हालांकि चुनाव आयोग ने पहले दो चरणों का चुनाव प्रतिशत जो है, वोटिंग प्रतिशत, वो देर से आंकड़ा जारी किया, लेकिन तीसरे चरण में वो दुरुस्त हो गए। इसके पीछे की खिचड़ी को आप जरा समझ के खुद बताइएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि आखिरकार अंदर क्या पक रहा है, क्योंकि हम आपको बताते भी हैं और आगे बताते भी रहेंगे कि अंदर की पूरी स्टोरी क्या निकल के आ रही है। लेकिन इस बार bjp बहुत चिंता में है। मोदी ब्रांड का ग्राफ गिर रहा है, वो इस तरह से गिर रहा है कि अब मोदी ब्रांडिंग को लेकर लोगों का विश्वास कम हो रहा है। यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अकेले एकला चलो की तरह चुनाव प्रचार करते दिख रहे हैं। तमाम पूरी टीम लगी हुई है, लेकिन वो दिखाई नहीं दे रही है। पन्ना प्रमुख की स्थिति देखें, आरएसएस की अगर बात करें bjp के साथ समन्वय की, तो उसमें भी इस बार गिरावट आई है। स्टॉक एक्सचेंज भी बहुत डिस्टर्ब पोजीशन पर चल रहा है। स्टॉक एक्सचेंज ये समझ ही नहीं पा रहा है कि आखिरकार क्या होने वाला है, क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज का एक अच्छा स्टेबल मूव हमेशा ही बताता है कि सरकार में बदलाव नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर स्टॉक एक्सचेंज की गतिविधियों को अगर आप देखें तो इस बार उसमें भी काफ़ी अनरेस्ट दिखाई दे रहा है। वहीं सबसे बड़ी बात, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुछ इस तरह के भाषण दे रहे हैं पिछले कुछ दिनों से लगातार।
जो उन पर बैकफायर कर रहे हैं। कभी वो मंगलसूत्र की बात कर देते हैं तो कभी वो अडानी अंबानी जैसे नाम का जिक्र अपने भाषण में लेकर आ रहे हैं, जिसका सीधे सीधे उन्हें नुकसान साफ दिखाई दे रहा है। जो बात अभी तक उन पर आरोप बनकर आ रही थी, अब वो उसी बात को अपने आप को पाक साफ दिखाने के लिए अगर करने लगेंगे और जनता उसे वैसे ही स्वीकार करेगी तो इसमें संशय है, क्योंकि जिन 140 करोड़ लोगों में आप अपने कार्डर को देखते हैं तो वो कार्डर आपके साथ अभी धीरे धीरे करके उस तरह से कम हो रहा है जो कि इस वक्त पिछले 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी के बाद होना चाहिए। तो ये तमाम तस्वीर इस वक्त निकल के आ रही है जो कि इस वक्त bjp के लिए एक बैड न्यूज़ है। bjp ने अपने सारे घोड़े खोल दिए हैं और दौड़ने की कोशिश कर रही है कि सातवें चरण तक सब कुछ ठीक कर ले। लेकिन आपको बता दें, पहले चरण में 102 सीटें थी, दूसरे चरण में यहाँ पर 89 सीट्स हो गई, फिर 94 हो गई, फिर 96, इसके बाद सीटें कम हो रही हैं 49, 57, 57। तो चौथे चरण तक यहाँ पर छियानवे सीटें हैं, लेकिन उसके बाद में आखिर के तीन चरण में सीटें बहुत ज़्यादा कम है, डेढ़ सौ के आसपास सीटें बचेंगी। अब कुल मिलाकर के अगर यहाँ पर चौथे चरण से अगर आप देखना शुरू करते हैं स्थितियाँ, तो कौन से ऐसे खास राज्य हैं जो कि जहाँ पर अब इनकी नज़र रहने वाली है। यहाँ पर बिहार की अगर हम बात करें तो वो है, बिहार के अलावा अगर हम यहाँ बात कर रहे हैं हरियाणा की, तो हरियाणा की 10 सीटों का चुनाव जो कि उनके फेवर में रहेगा, ये अभी तक तस्वीरें दिखाई दे रही हैं वहाँ पर। जाट वोट की अगर आप बात करते हैं तो जाट वोट पिछली बार भी आखिरी वक्त में छिटक गया था। जाट वोट को बहुत ज़्यादा ट्रस्टवर्दी वोट मानते हुए आप उस पर बैंग ऑन नहीं कर सकते हैं। ये विपक्ष के लिए मैंने कहा है, वो bjp की तरफ चला गया था, तो उसकी गुंजाइश यहाँ भी इस वक्त कम नहीं है। इसके बाद अगर आप बात करते हैं मध्य प्रदेश की, आठ सीटों पर चुनाव बाकी है। बाकी चरणों, तीन चरणों में लगातार वहाँ पर चुनाव हो रहा था। चौथे चरण में मध्य प्रदेश की सीट पर चुनाव पूरा हो जाएगा। इसके बाद अगर आप महाराष्ट्र की बात करते हैं तो महाराष्ट्र में यहाँ पर अभी 22 सीटों पर चुनाव बाकी है, जो कि उनके लिए बैड न्यूज़ है bjp के लिए, यहाँ पर उनके लिए दिक्कत होगी। इसके बाद अगर हम बात करते हैं उड़ीसा का चुनाव यहाँ पर है, आखिरी के चार चरणों में उड़ीसा का चुनाव है। उसके अलावा अगर आप बात करते हैं यहाँ पर पंजाब की, तो पंजाब का चुनाव आखिरी चरण में है, तेरह सीटों पर चुनाव है। दिल्ली की अगर आप बात करते हैं, दिल्ली का छठे चरण में चुनाव है, छह सीटों पर चुनाव है। वहीं पर अगर उत्तर प्रदेश की आप बात करते हैं तो आखिरी के चार चरणों में ज़्यादा सीटों पर चुनाव है। उत्तर प्रदेश यहाँ पर सबसे ज़्यादा अहम है। यहाँ पर उत्तर प्रदेश में जो अभी तीसरे चरण में चुनाव हुआ था वो दस सीटों पर हुआ था और अब आगे तेरह, चौदह, चौदह और तेरह सीटों पर चुनाव है। यानी उत्तर प्रदेश का जो कुल मिलाकर आंकड़ा है इस वक्त वो बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। अब उत्तर प्रदेश पर कड़ी नज़र रहने वाली है।
सबसे ज्यादा नजर वहीं रहेगी। वेस्ट बंगाल का मैंने आपको बताया पांच सीटें ही दिखाई दे रही हैं इस बार। वेस्ट बंगाल का भी लगातार हर चरण में चुनाव है, तो बाकी के भी चार चरणों में ज्यादा सीटों पर चुनाव है। अभी तक तीन तीन चार सीटों पर था, अब आठ सात आठ नौ सीटों पर है, यानी आठ सीटों पर, फिर सात सीटों पर, फिर आठ सीटों पर, फिर नौ सीटों पर चुनाव होगा। यही अहम राज्य है जो कि इस वक्त ये बताएंगे कि आगे किसके पलड़े पर कितना ज्यादा वजन आने वाला है। लेकिन कुल मिलाकर अब तीसरे चरण के बाद से चुनाव बहुत दिलचस्प हो उठा है और इस दिलचस्प चुनाव के बाद में किसके खाते में जनता का विश्वास जाएगा ये चार जून को पता लग जाएगा। लेकिन bjp इस वक्त टेंशन में है। गठबंधन जिसके पास अभी तक कुछ भी नहीं था वो अभी उम्मीद कर रहा है कि जो भी होगा उसे फायदे में मिलेगा।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ Newsnasha.